Hello everyone, welcome back to my channel A A online solution. मैं हूं अशफाक। कैसा गया आप लोग का एग्जाम? मेरे ख्याल से बहुत ही बेहतर रहा, जम की तैयारी हुई और बहुत ही बेहतर एग्जाम गया। एक पेपर बच गया बिहार बोर्ड वालों का जो 8 मार्च को होना है। फिर भी बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं और आप किसी भी बोर्ड से हो, UP, Bihar, Jharkhand, other state का हो, तो don't worry, मैं आपको जो यहाँ पे बातें बताने वाली ये कॉमन बातें हैं सभी के लिए, ठीक है। सभी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं सर क्लास टेंथ का एग्जाम हो गया है, अब हमें क्या करना चाहिए, या क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम हो गया, अब हमें क्या करना चाहिए। तो क्लास ट्वेल्थ ऑलरेडी एक सीढ़ी पे चढ़ चुके हैं, लेकिन क्लास टेन अभी पहला सीढ़ी पे है, क्रॉस कर रहे हैं, है ना। फिर अभी उसको अगला धप्पा जो है चढ़ना है। तो बोल रहे सर क्या करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्या पढ़ूं, Science पढ़ूं या Arts लूं या Commerce लूं या पॉलिटेक्निक करूं या आईटीआई करूं। ये पांच ऑफर है आपके सामने है और आप परेशान भी हो रहे हैं कि क्या करना है। तो एक एक करके मैं आपको कुछ यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूं ताकि आपका जो राह है, जो कहाँ पे जाना है, किधर जाना है, वो कुछ क्लियर हो जाए, ठीक है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ Science, Arts, Commerce का, ठीक है। ये एक तरफ है और पॉलिटेक्निक के आईटीआई ये एक तरफ है, ठीक है। तो अगर आप Arts, Science या Commerce लेते हो तो ये इससे आपको डिग्री हासिल हो पाएगा, ठीक है। इससे सिर्फ आपको डिग्री मिलेगा। लेकिन अगर पॉलिटेक्निक और आईटीआई करोगे तो इससे आपको आगे मतलब बहुत जल्दी आपको जॉब की अपॉर्चुनिटी है। अब यहाँ पे बात है, भारत सरकार ने ये क्लियर कर दिया, डिक्लेयर हो गया है कि अगर आप ट्वेल्थ करते हो या आईटीआई करते हो, ये दोनों सेम है। या तो ट्वेल्थ करें या आईटीआई करें। अगर आईटीआई करते हो या पॉलिटेक्निक करते हो, ठीक है, तो इसमें मैं अलग से डिपेंड मैं बता दूंगा डीपली से कि आईटीआई का दो साल का कोर्स होता है और पॉलिटेक्निक का तीन साल का कोर्स होता है, ठीक है। तो अगर आप आईटीआई करते हो या पॉलिटेक्निक करते हो तो वो ट्वेल्थ के बराबर समझा जाएगा, ठीक है। यानी कि पॉलिटेक्निक के बाद आप चाहते हैं कि ग्रेजुएशन करें तो कर सकते हैं, आईटीआई कर के बाद चाहते हैं कि हम ग्रेजुएशन करें तो कर सकते हैं। आप ट्वेल्थ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगा। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो ट्वेल्थ पढ़ेंगे तो आईटीआई नहीं करेंगे, क्योंकि मतलब कहने का मतलब यह है कि एक ही बार दोनों सेशन नहीं होना चाहिए। आप चाहे तो ट्वेल्थ के बाद आईटीआई करें, लेकिन फिर ग्रेजुएशन का सेशन मैच कर जाएगा। तो आपको ट्वेल्थ करना है या आईटीआई करना है, ये दोनों में से एक को चुनना है। सबसे पहले मैं बात करता हूं Science, Arts, Commerce के बारे में, ठीक है। तो ये तीनों अपने अपने जगह पे एकदम बेस्ट है, सभी अपने अपने जगह पे बेस्ट है। Science भी अपने जगह पे बेस्ट है, Arts भी अपने जगह पे बेस्ट है, Commerce भी अपने जगह पे बेस्ट है, ठीक है। तो सबसे पहले Science में हम क्लियर करते हैं कि Science आखिर क्यों लेना चाहते हैं बहुत सारे स्टूडेंट। मतलब आप क्या है ना कि जैसे एग्जाम पास हुआ, अच्छा रिजल्ट आ गया, कोई जरूरी नहीं कि अच्छा रिजल्ट आ गया तो हम Science में एडमिशन ले लें, है ना। कोई जरूरी नहीं कि अच्छा रिजल्ट या खराब रिजल्ट आ गया तो हम Commerce में चल जाए, ऐसे कोई जरूरी नहीं। लेकिन ज़्यादा परसेंटेज देखा जाता है कि रिजल्ट सही होता है, अच्छा रिजल्ट वाले को ही Science मिलता है, ठीक है, Science स्ट्रीम मिलता है। तो मैं ये बोल, बोलना चाहता हूँ कि अगर आप अच्छा मार्क्स लाते हैं तो ऐसा नहीं अपने दोस्त को देखा देखी करके एडमिशन ले लें। हम लोग भी ऐसे किए थे, है ना? लेकिन आप जब आगे जाते हैं तो रास्ता ब्लॉक मिलता है। मतलब Science आगे क्या करना है, पढ़ तो लिया, लेकिन Science से कुछ मतलब नहीं हो पा रहा, ठीक है? किसी के खिलाफ मैं नहीं बोलूँगा, सभी अपने जगह पे एकदम बेस्ट है, ठीक है? सबसे पहले बात, बात करते हैं Science के बारे में। तो Science अगर आप चाहते हैं कि मैं Science पढ़ करके, या आप चाह रहे हैं कि हमको इंजीनियर बनना या डॉक्टर बनना है, अगर आपका माइंड ऐसा सेटअप हो कि इंजीनियर या डॉक्टर बनना है तो आप एकदम बिना टाइम वेस्ट किए हो Science में एडमिशन ले लें, ठीक है। डॉक्टर का डॉक्टरी बनना है, ठीक है, मेडिकल करना है आपको, तो आप आराम से बायोलॉजी से Science ले सकते हैं, ठीक है। तो ये दो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे है, अपॉर्चुनिटी है कि अगर Science या क्या बोलते हैं मेडिकल या इंजीनियरिंग, यही दोनों स्कोप बनता है, ठीक है, Science लेने के बाद मतलब प्राइवेट जॉब आप ले सकते हो, ठीक है। लेकिन जहां तक फिर आपके माइंड में सवाल है कि सरकारी जॉब अगर लेना चाहते हैं तो सर, तो आप कोई भी Science ले लो, Arts ले लो, Commerce ले लो, कुछ भी कर लो, सरकारी जॉब का वो अलग फंडा है, उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है, सब्जेक्ट से। तो अगर आपका माइंड है, आपका एम है मुझे इंजीनियर बनना है, मुझे डॉक्टर बनना है, तो आप Science एकदम बेझिझक ले लीजिए, ठीक है। दूसरा बात है, आपको लगता है क्या सर Arts लेके क्या करेंगे, तो Arts भी बहुत अच्छा अपने जगह पे स्कोप है। Arts लेंगे तो आपका जैसे कि जितने सारे सिविल सिविल जो सर्विस होता है, जैसे कि I S, I P S, ये सब जो है ना Arts से ज़्यादा एग्जाम क्लियर होता है, ठीक है। तो Arts से भी कोई ख़राब चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये बात आप याद रखें। Arts लेने में भी बहुत सारे स्कोप है, बहुत सारे स्कोप है। आप जब जनरल तैयारी करोगे तो वहाँ पे भी Arts का एकदम बहुत ज़रूरी पड़ेगा, ठीक है। तो जो Arts लेकर पढ़ते हैं तो जनरल जब तैयारी करते हैं तो उसको Science भी पढ़ना पड़ता है, कुछ ना कुछ, है ना। और जो Science लेकर पढ़ते हैं तो Arts भी पढ़ना पड़ता है। लेकिन अगर Science लेकर पढ़ रहे हैं और आपका ख्वाब है ये कि हमको I P S बनना है, I S बनना है, मतलब कुछ डिफेंस एग्जाम क्वालिफाई करना है, मतलब इस तरह से सिविल, सिविल में, तो आपको Science उतना कम चलता है, Arts ज़्यादा चलता है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा सिंपल सा मिलता है, तो फिर आपको Arts की तरफ मुड़ना पड़ेगा। तो अगर आपका माइंड है कि मैं Arts पढ़ूँ, I S बनूँ, I P S बनूँ, ठीक है, तो आप अभी से ही इलेवेंथ से ही Arts पढ़ना शुरू करें। Arts में आपका हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटिकल है। अब उसमें कैटेगरी वाइज अलग अलग आपको इंटरेस्ट किस में आता है, हिस्ट्री पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा, या इकोनॉमिक्स पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा, या ज्योग्राफी पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा, या पॉलिटिकल Science पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा, तो ये आपको चुनना है, चूज करना है कि हमको किसमें मजा आ रहा है, ठीक है। तो ये Arts की बात हो गई, ठीक है। तो अब Commerce की बात आ, आ जाएगी कि Commerce क्यों करते हैं बहुत से स्टूडेंट। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे सोचते हैं, उसका बैकग्राउंड भी सोचते हैं कि Commerce अगर करते हैं तो सीए बन सकते हैं, चार्टर अकाउंटेंट, उसमें बहुत सारे स्कोप है। जो बड़ी बड़ी कंपनियां का जो मालिक बन जाता है, जो सीईओ बन जाता है, उसमें अकाउंटेंट का जो होता है, Commerce का बहुत बड़ा रोल रहता है। जिसका Commerce क्लास रहता है, Commerce subject रहता है, वो आगे जाके इस स्कोप में जा सकते हैं। तो बहुत सारा फील्ड है, Commerce में बहुत सारा फील्ड है, Arts में बहुत सारा फील्ड है और Science में भी बहुत सारा फील्ड है। अब आपको चुनना है आपको कि किधर जाना है। तो अक्सर बेशतर ये देखा जाता है, ज़्यादा करके स्टूडेंट क्या करते हैं, एग्जाम हुआ, रिजल्ट आया और तुरंत Science में जाकर एडमिशन लेते हैं। हम नहीं बोलते Science खराब, because मैंने खुद Science से ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, मैंने खुद Science से ग्रेजुएशन किया, लेकिन आपके सामने हाजिर हूँ, मैं कोई इंजीनियर नहीं, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, ठीक है, एक टीचर हूँ, ठीक है। तो आप Science बन के पढ़ के भी टीचर बन सकते हैं, Arts पढ़ के भी टीचर बन सकते हैं और Commerce पढ़ के भी टीचर बन सकते हैं। ये तो सिंपल सा नॉर्मल। और दूसरी बात यह है कि आप कोई भी कंपटीशन एग्जाम अगर देना जा, देना चाहते हैं तो कुछ कुछ एग्जाम ऐसा है जिसमें कि बोला जाता है कि Science रहेगा तो होगा, यानी कि B C A, B S C हो, है ना, या बी ए हो या बी कॉम हो, तो कुछ कुछ एग्जाम में चुना गिना है। लेकिन मोस्टली जितना सारा एग्जाम गवर्नमेंट एग्जाम होती है उन सभी में सेम होता है। आप किसी भी, सिर्फ ग्रेजुएशन पास हो या ट्वेल्थ पास हो, कोई मतलब नहीं आप किस स्ट्रीम से हो। समझ में आ गई बात। लेकिन एक बार आपको सोचना बहुत ज़रूरी है जी कि आप जब एडमिशन लेने के लिए जा रहे हो तुरंत Science में ले लेते हैं। मोस्टली ज़्यादा करके स्टूडेंट यही करते हैं, Science में एडमिशन लेते हैं, क्योंकि मेरा मैट्रिक में बहुत अच्छा रहा, मैथ में, Science में, बिल्कुल मैं जानता हूँ। लेकिन आपको फ्यूचर देखना है ना कि आगे क्या ये काम आ सकता है, मतलब कि हम आगे इंजीनियर बन सकते हैं। इंजीनियर में भी बहुत सारे इंजीनियरिंग है, इंजीनियर में एक ब्रांच नहीं बहुत सारा ब्रांच है, ठीक है। तो डॉक्टर में भी बहुत सारा हर पार्ट्स का, कोई डेंटल बनता है, कोई फिजिकल, बहुत टाइप का बनता है, ठीक है। तो आपको पहले एक बार बैकग्राउंड मुड़ना है और अपने फैमिली बैकग्राउंड को देखना है, क्या आपके फैमिली वाले लोग क्या रेडी है आपको डॉक्टर बनाने के लिए। अगर रेडी है तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है ना, बहुत अच्छी बात है। अगर आपके फैमिली चाहते कि हाँ आप इंजीनियरिंग करो, अच्छा वाला पोस्ट लो, है ना, तो अगर आपके फैमिली मेंबर चाहते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं इस बात में, आपको अपना इकोनॉमिक देखना है कि क्या मेरा सिचुएशन है बैकग्राउंड का, उसके हिसाब से आपको लेना है एडमिशन। नहीं तो अगर आप Science में एडमिशन लेते हो तो आपको पूरी तरीके से पूरा year, first year, second year एकदम पूरी तरीके से जम के मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन Arts अगर लेते हैं तो अगर नॉर्मल भी अगर मेहनत करें, आप खुद से भी चाहें तो गाइड से लेकर के पढ़ सकते हैं, है ना, उसमें ज़्यादा नहीं है। लेकिन Arts अगर आप Science लेते हो तो Science में क्या होता है ना कि आपको क्लास तो करनी पड़ेगी, हंड्रेड परसेंट बिना क्लास किए हो तो कोई गुंजाइश नहीं है, ठीक है, करना पड़ेगा। लेकिन अगर Arts लेते हैं तो आप क्लास नहीं भी कर सकते, ऑनलाइन के माध्यम से पढ़ सकते हैं या अपने से किताब खरीद के पढ़ सकते हैं। ये कुछ बेनिफिट होता है Arts में, ठीक है। और Science में बेनिफिट दोनों में बराबर है, आपके हिसाब से देखना कि किसमें कहाँ जाना है, ठीक है, दोनों में बहुत अच्छा स्कोप है। तो अच्छा, एक बात यहाँ पे एक बात और याद रखें, अगर आप ऐसा भी बहुत सारा स्टूडेंट होता है कि अभी एडमिशन ले लिया इंटर में, मान लीजिए बहुत से बोलता है कि हम अभी Science में इंटर Science से पढ़ लेते हैं और ग्रेजुएशन जब जाएंगे तो Arts से ले लेंगे या Commerce से लेंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे बोलते हैं कि अभी हम Arts से पढ़ लेते हैं इंटर में, ठीक है, और फिर जब ग्रेजुएशन में जाएंगे तो हम Science ले लेंगे। तो ये एक जगह Science अगर लेते हैं तो रास्ता ये खुला रहता है। अगर आप इंटर में Science लेते हो, Science स्ट्रीम से लेते हो, चाहे मैथ से चाहे बायोलॉजी से, किसी से भी लेते हो, तो आपके पास एक स्कोप बनता है कि आप Science से जा करके आप अपना रूट चेंज कर सकते हो, Arts या Commerce जा सकते हो। लेकिन अगर आप Arts या Commerce अगर पहले से ट्वेल्थ में अगर ले लिए, अगर आपने Arts या Commerce पहले से ट्वेल्थ में ले रखा है तो ग्रेजुएशन में आप अगर सोचना चाहते हैं कि हम ग्रेजुएशन में जा करके Science पढ़ लें तो फिर ये रास्ता बंद हो जाएगा, आपका Science में एडमिशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक स्कोप बनता है। लेकिन जो बच्चा पहले से थामे हो कि हमको आईपीएस बनना है, आईएएस बनना है, हमको ज्योग्राफी में अच्छा करना है, पॉलिटिकल में अच्छा बनना है, हमको नेता बनना है, कुछ सबका अलग अलग सोच है, तो फिर सोचने की बात नहीं, तुरंत आप Arts में एडमिशन ले लीजिए। तो आप सोच लीजिए आपको क्या करना है, Science में एडमिशन लेना है या सोशल में, Science में लेना है या Arts में लेना है या Commerce लेना है, ठीक है। तीनों अपने अपने जगह पे बेस्ट है, सुपर है, ठीक है। अगर आप Science में पढ़ेंगे तो वो भी बेस्ट है, Arts पढ़ेंगे तो वो भी बेस्ट है, और सोशल Commerce पढ़ते हैं तो वो भी बेस्ट है। आपको बैकग्राउंड देखना है, अगर वो क्लियर है, अच्छे तरीके से है, तो आप एकदम बेझिझक ले सकते हैं Science में। दो ही स्कोप में बताया हूँ, इंजीनियरिंग या मेडिकल। इंजीनियरिंग में बहुत सारा ब्रांच है, मेडिकल में बहुत सारा ब्रांच है, ठीक है। तो ये आपको देखना है, बैकग्राउंड भी देखना है, ऐसा नहीं कि आप उड़े जा रहे हैं, बैकग्राउंड कुछ, कुछ है नहीं, तो फिर ये गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, आगे जाकर रास्ता ब्लॉक हो जाएगा। Arts में बहुत सारा स्कोप मिल जाएगा आपको, पीछे फैमिली पुअर भी है, कोई दिक्कत नहीं, घर में बैठ के पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि Science मत लो, Arts लो, लेकिन मैं दोनों स्कोप बता रहा हूँ। Commerce में भी बहुत अच्छा स्कोप है, चूँकि वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे मतलब ऐसे ऐसे लोग हैं जो करोड़ों करोड़ कमा रहे हैं, है ना, तो उतना पढ़ना पड़ेगा पहले आपको, वो देखना पड़ेगा। अब ये ए, मैं बता दिया हूँ कि अगर आप Arts लेकर पढ़ते हो इंटर में तो Science में नहीं जा पाओगे, ठीक है। लेकिन अगर Science लेते हो इंटर में तो Arts आप ले सकते हो या Commerce ले सकते हो ग्रेजुएशन में, ठीक है। ये दोनों पॉइंट याद रखें। दूसरी बात, आप फिर सोच रहे सर आईटीआई करूं या पॉलिटेक्निक करूं। देखिए पॉलिटेक्निक एक जस्ट लाइक एक जूनियर इंजीनियरिंग की तरह है होता है, ठीक है। पॉलिटेक्निक जस्ट लाइक एक जूनियर इंजीनियरिंग होता है। अगर आप पॉलिटेक्निक करते हो तो आपको एक जूनियर इंजीनियरिंग माना जाएगा कि आप जूनियर इंजीनियरिंग है, ठीक है। जैसे सीनियर इंजीनियरिंग कैसे होता है उसी तरह जूनियर इंजीनियरिंग, उसका भी आप कहीं पे आपका जॉब लग सकता है उसको, उसके माध्यम से। उसके बाद आपका प्रमोशन होगा तो आप सीनियर इंजीनियरिंग भी बन सकते हैं। लेकिन अगर आईटीआई करते हैं तो आईटीआई में आपको कोई पोस्ट नहीं मिलता, आपको एक ट्रेनर बनता, आप ए, क्या बोलता, आपको प्रशिक्षण दिया जाता, ट्रेनिंग दिया जाता है इस काम को करने के लिए, ठीक है। और पॉलिटेक्निक में आपको इंजीनियरिंग बनाया जाता है, तीन साल का कोर्स है, लेकिन उसमें आपको इंजीनियरिंग बनाया जाएगा, तो वो जूनियर इंजीनियर कहलाएगा, ठीक है। उसके माध्यम से आप बीटेक में या डिप्लोमा में आसानी से एडमिशन आपको मिल सकता है, अच्छे कॉलेज मिल सकते हैं और जॉब भी मिल सकते हैं उसके, ठीक है। अगर आप आईटीआई करते हैं तो उससे आपको ना सिर्फ कैसे एक लेबर कैसे होता है, जैसे कि आपको इलेक्ट्रिशियन करना है तो इलेक्ट्रिशियन का ट्रेनिंग आपको दिया जाएगा। जैसे जो वर्कर होता है ना, वर्कर, उस वर्कर के लिए ट्रेनिंग की कैसे काम करना है, और इंजीनियरिंग तो अब करवाना है कैसे काम करवाना, वो सब पूरा नॉलेज उसको मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों फैक्टर आपके लिए। फिर आपको मैं सारा कंफ्यूजन में दूर करता हूँ। यहाँ पे देखिए आईटीआई करेंगे या पॉलिटेक्निक करेंगे, ये मैं बताया कि इंटर के बराबर है ना, ट्वेल्थ के बराबर है। आप ट्वेल्थ नहीं भी करते हैं, अगर आप पॉलिटेक्निक करते हैं तो उसके पॉलिटेक्निक के सर्टिफिकेट के माध्यम से आप ग्रेजुएशन में एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। या आईटीआई अगर कर लिए हैं तो उस सर्टिफिकेट के माध्यम से बीसीए या बीएससी भी एडमिशन ले सकते हो। एक बीसीए वाली बात आ गई जो बैचलर ऑफ कंप्यूटर है ना, जो कंप्यूटर होता है, तो कंप्यूटर भी आप बैचलर ऑफ कंप्यूटर भी कर सकते हैं बीसीए, उसके बाद एमसीए करना पड़ेगा तो बेहतर होगा, ठीक है। तो आईटीआई या पॉलिटेक्निक, ये दोनों मैं बातें कर रहा था, ठीक है। ये दोनों का अपने अपने जगह पे बेहतर है। तो पॉलिटेक्निक करेंगे तो आप जूनियर इंजीनियरिंग कहलाएंगे, आईटीआई करेंगे तो जूनियर इंजीनियरिंग नहीं बल्कि एक लेबर जो होता है, जो वर्कर होता है, जिसको ट्रेन किया जाता है। हाँ, अब रेलवे का एग्जाम वगैरह आता है या बहुत कुछ ऐसा आता है जिसमें आईटीआई पास खोजता है, ठीक है, ये दोनों करना पड़ता है। पॉलिटेक्निक में तो आप ऑलरेडी एक जूनियर इंजीनियरिंग बन जाते हो, उसके माध्यम से आप बीटेक में, डिप्लोमा में आसानी तरीके से एडमिशन मिल सकता है। तो बात यहाँ पे यह है कि अगर आप अभी फॉर्म फिल करते हो, ठीक है, तो आपको अपने में जांचना है क्या मैं आईटीआई या पॉलिटेक्निक क्वालिफाई कर पाऊंगा, क्योंकि आईटीआई या पॉलिटेक्निक गवर्नमेंट भी होता है, प्राइवेट भी होता है, ठीक है, दोनों का वैल्यू सेम है, गवर्नमेंट करो या प्राइवेट करो दोनों का वैल्यू सेम है, कोई दिक्कत नहीं, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं। वैल्यू यहाँ पे होता है पैसे की वैल्यू। अगर आप प्राइवेट से करते हो तो पैसा कम से कम तो 30, 35, 40 हज़ार तक लग जाएगा, ठीक है। और अगर आप सरकारी से करते हो, यानी कि एग्जाम एंट्रेंस निकाल करके आप अगर आप आईटीआई या पॉलिटेक्निक में जाते हो तो वहाँ पे 10 से 15 हज़ार रुपया खर्चा होगा, ठीक है, ये बात आपको। तो अब अगर देखिए अभी आप फॉर्म भरते हैं, मे बी फॉर्म भरें, एग्जाम दिए, तो एग्जाम अभी जैसे मार्च में फॉर्म निकलेगा, आप अगस्त में के आसपास में एग्जाम होगा, एग्जाम होगा, क्वालिफाई करेंगे या नहीं करेंगे आपको खुद जांचना है कि क्या मैं कर पाऊंगा। अगर आप क्वालिफाई हो गए तब आपको अच्छा रैंक लाना है, क्योंकि उसमें फर्स्ट सेकंड की बात नहीं होता है, पास होने की बात नहीं होता, अच्छा रैंक लाने की बात होता है। जितना अच्छा रैंक रहेगा उतना अच्छा आपको स्कोप मिलेगा, ठीक है। तो बात यहाँ पे ये हो गया। अब कंफ्यूजन सर में दिमाग में आएगा कंफ्यूजन कि सर अगर आईटीआई हम एग्जाम दिए सरकारी से और पास नहीं हुए तो मेरा तो इंटर में तो एडमिशन का डेट खत्म हो जाएगा, फिर इंटर में कैसे एडमिशन ले पाऊंगे। तो ये आपको खुद सोचना है। और आप सरकारी में सीट भी कम होता है, सरकारी कॉलेज जो होता है वहाँ पे सीट भी कम होता है, तो आपको अच्छा, अगर आप अच्छा है बेहतर तरीके से आपका तैयारी क्लास टेन के डिप क्लास टेन के बेसिस पे पूरा एग्जाम होता है आईटीआई और पॉलिटेक्निक का। कुछ कुछ क्लास नाइन का जो फिजिक्स है, मैथ है, केमिस्ट्री, वो क्लास नाइन का देखना पड़ता है। क्लास टेन नाइन का फिजिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको अगर देखना पड़ेगा तो ये भी देखेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप में कॉन्फिडेंस है कि हम आईटीआई या पॉलिटेक्निक निकाल लेंगे तो आप आराम से भरिए, गवर्नमेंट फॉर्म फिल कीजिए और उसको क्वालिफाई करें। लेकिन आप जब उसको करेंगे तो फिर इधर इंटर वाला को छोड़ना पड़ेगा। बहुत सा बच्चा दोनों चीज़ में रहता है कि इंटर भी भर देंगे, इधर भी कर देंगे, कोई फायदा नहीं होगा। आपको किसी एक ही चीज़ को शो करना पड़ेगा। अगर कहीं आप जॉब का अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है तो या तो पॉलिटेक्निक शो करें या आईटीआई शो करें, या तो आप ग्रेजुएशन का मार्कशीट शो करें या सर्टिफिकेट शो करें। ये दोनों बातें आप याद रखें। तो बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं कि अब नहीं करते हैं, आप प्राइवेट से एडमिशन एडमिशन ले सकते हैं, आप प्राइवेट से एडमिशन भी ले सकते हैं। तो प्राइवेट से लीजिएगा तो आपको खर्चा बैठेगा, बैठेगा, पैसा लगेगा तीस से चालीस हज़ार रुपया खर्चा बैठेगा, वही होगा आपका ग्रेजुएशन। ट्वेल्थ का क्लास नहीं भी करेंगे कोई दिक्कत नहीं, आप उसी सर्टिफिकेट से ग्रेजुएशन में जा सकते हैं। तो ये सब बातें तो है अभी अब आपको IT करना। अब देखो सारी बातें मैं बता दिया हूँ कि Science पढ़ना है या, या Arts पढ़ना है या Commerce पढ़ना है या पॉलिटेक्निक करना है या IT करना है, ये सब बातें आपको मैं सारा क्लियर बता दूँ किसमें क्या क्या है, ठीक है। सब अपने जहाँ पे एकदम बेस्ट है, ठीक है। तो लोग यहाँ पे ज़्यादा तरजीह किसको देते हैं आप देखना ये, लेकिन ज़्यादा समाज में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा तरजीह तो Science को देखते हैं। यार Science बहुत प्योर, बहुत मस्त वाला सब्जेक्ट है, बिल्कुल है, लेकिन आपका आगे स्कोप रहना चाहिए ना, because Science कर लिए लेकिन आगे खाली जगह नहीं है, मतलब आगे आपको रास्ता बंद है तो फिर दिक्कत है। अगर Arts करते तो पूरा ओपनली है, आपका बैकग्राउंड अगर गरीब है तो भी आप वहाँ पे काम चलाओ बन सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं। आपका इंटरेस्ट किसमें है नीचे कमेंट करेंगे। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि अभी एग्ज़ाम आप दिए हैं, है ना, किसी का एग्ज़ाम होने वाला है, जैसे अलग अलग बोर्ड का, ठीक है, बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम हो चुका है, एक पेपर बाकी है, तो एग्ज़ाम दिए हैं। अब देखिए अभी आपको ये सब सोचने में तीन चार महीना वेस्ट हो जाएगा। अगर आप Science में पढ़ना चाहते हैं तो तुरंत एडमिशन लीजिए, कहीं कोचिंग वगैरह चल रहा है फिलहाल, है ना, तो because coaching आपको पढ़ना पड़ेगा ऑफलाइन, ऑनलाइन हमेशा हर कुछ ऑनलाइन नहीं होता, ठीक है। हाँ ऑनलाइन से आप सपोर्ट मिलेगा, लेकिन मेन जो बेसिक तरीके से जो क्लासें होती है वो ऑफलाइन होती है, ठीक है। ये नहीं बोलता हूँ कि ऑन ही लाइन पढ़ो, ऑफलाइन मत पढ़ो, ऑफलाइन इज द बेस्ट. तो आप ऑफलाइन एडमिशन लीजिए, क्लास चूँकि Science का ज़्यादा करके Science का, Arts का भी क्लास कहीं चालू होगा, Commerce का क्लास स्टार्ट हो गया है, तो अगर आपका जो जिसमें इंटरेस्ट है वो शुरू कर दीजिए। पॉलिटेक्निक के आईटीआई वाले हैं वो भी अपना तैयारी शुरू कर दे, मैं भी आपको पॉलिटेक्निक के आईटीआई के इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करूंगा, तैयारी करवाऊंगा, कोशिश करूंगा, दो तीन महीना का वो कोर्स होता है वो पढ़ लीजिएगा तो बेहतर होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे जैसे, जैसे पहले टाइम अगर एडमिशन लेते हैं आप Science का या Arts का, तो उतना गोदरेशन नहीं रहता है ना, कम रहता है। तो आप इन चार पाँच महीने में आप इंग्लिश का क्लास ज्वाइन, अगर आपकी इंग्लिश अगर बेहतर है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आप वो भी क्लास कर लीजिए जिसमें आपका चॉइस है, because अभी शुरुआती उतना गोदरेशन नहीं रहेगा, टेंशन नहीं रहेगा, ठीक है, तो वो भी कर लीजिए। और इंग्लिश का क्लास कहीं स्पोकन क्लास या ग्रामर क्लास जहां भी चल रहा है, ठीक है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, because बहुत ही ज़रूरी है इंग्लिश करना, ठीक है। तो मैं अकेला एक चीज़, एक बंदा सभी कुछ तो नहीं कर सकता है, कोशिश करूंगा, है ना, जो मेन मेन हो मैं आपको करा दूं, लेकिन आप कहीं भी आपके शहर में, गांव में, है ना, ब्लॉक में, कहीं भी मार्केट में आप क्लासेस चल रही है, स्पोकन क्लास, इंग्लिश क्लास, उसको ज्वाइन कीजिए ताकि कुछ ना कुछ आपको बेनिफिट हो वहाँ पे समझ में आए, because अब आप लोग ऊपर बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये सब बातें मुझे बताना था। आप लोग मुझे बताएंगे क्या आपको लगता है, आपको क्या करने की ख्वाहिश है, Science में जाना है या Arts में जाना है या Commerce में जाना है, ठीक है। आपका अपना जो एम है, क्या मुझे बनना है, ठीक है, आपको पॉलिटेक्निक करना है या इंजीनियरिंग करना है, ऐसा ना बात नहीं है। अगर Science से पढ़ते हैं तो Science से पढ़ करके भी आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं, एक स्कोप यहाँ पे है। अगर आप Science लेते हैं ना तो Science पढ़ करके भी आप इंजीनियरिंग कर सकते हैं, ठीक है। और पॉलिटेक्निक से एक अच्छा बेनिफिट वहाँ पे, मतलब सेकेंड ईयर में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं आप इंजीनियरिंग में, बीटेक में या डिप्लोमा में।
पॉलिटेक्निक जस्ट लाइक एक छोटा सा डिप्लोमा ही है, ठीक है, वो जूनियर इंजीनियरिंग इसीलिए बोला गया मैं उसको, ठीक है, और उसको बोला ही जाता है। तो ये बातें आप याद रखें। तो एडमिशन लेने से पहले ये सब बातें सोचें। फिलहाल वो तो आपको लेना है एडमिशन, है ना, तो अभी से सोच ले कि क्या करना है, उसको क्लास को ज्वाइन कर लीजिए, पढ़ लीजिए। तो सबसे पहला काम आपको करना है कि ये सब तो सोच लेना आपको क्या कहाँ जाना है, किसमें करना है, किसमें एडमिशन लेना है। आपको इंग्लिश क्लास अभी फटाफट आज से कल परसों ज्वाइन कीजिए। कंप्यूटर क्लास जो कि बेसिकली जो सिखाता है डीसीए वगैरह, है ना, ज़्यादा गहराई नहीं, चूँकि आजकल का में कंप्यूटर का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। डीसीए हो या इंग्लिश क्लास हो, दोनों को फटाफट ज्वाइन कीजिए, है ना, क्योंकि आगे चल के ये आपको रोड़ा ना पहुंचाए बीच में कि आपको कंप्यूटर चलाना है, माउस पकड़ना नहीं आ रहा, ये नहीं करना आ रहा, ठीक है, आपको इंग्लिश बोलना नहीं आ रहा। बोलने से मतलब नहीं, कम से कम समझ ले, पढ़ कर किताब को समझ ले कि हम क्या पढ़ रहे हैं, किताब की भाषा क्या बोली जा रही है, ठीक है। तो ये सब आपको करने के लिए कम से कम इंग्लिश क्लास करना बहुत ज़रूरी है। तो बस यही सब मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए यहाँ पे हाजिर हुआ हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप लोग का मार्क्स एकदम फटाफट बहुत अच्छा आएगा। कम से कम 400 प्लस मार्क्स तो सभी का आना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज एग्जाम बहुत ही बेहतर गया और बहुत जल्दी रिजल्ट भी आ जाएगा। मार्च तो नहीं आएगा, अप्रैल में पक्का क्लास टेन का आ जाएगा। और जो ट्वेल्थ वाले हैं, ट्वेल्थ का मेरे ख्याल से तो मार्क्स मार्च में ही आ जाएगा, ठीक है। कैसी लगी आपको मेरी वीडियो, मेरा सजेशन कैसा रहा नीचे कमेंट करेंगे, और आपका एम क्या है, ओके, वो भी मुझे नीचे कमेंट करके बताएंगे। ओके, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर करना, और पहली बार अगर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, आप तो पढ़ के निकल रहे हो तो चैनल पे बने रहें ताकि अपना प्यार मुझ पर बरसाते रहें, और मैं भी जहाँ तक हो पाऊँगा अपना नॉलेज आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। आपके कोई छोटे भाई हो, बहन हो, जो क्लास नाइन से टेन में गया हो, पड़ोसी हो, दोस्त हो, यार हो, जो भी हो, उसको चैनल पे इनवाइट करें, उसको जोड़ें ताकि चैनल को सपोर्ट मिले, ठीक है, और आपका प्यार मिले। ओके, मेरा आशीर्वाद हमेशा आप लोगों की सरों पे है। Okay, that's all, thank you everyone, bye.